हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं यूट्यूब पे पहली बार वायरल एबीसीडी सर। तो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सभी एकदम बिल्कुल मस्त होंगे, एकदम अच्छा होंगे और आप सभी मन लगा के पढ़ाई कर रहे होंगे। तो दोस्तों, आज मैं एक नए टॉपिक के साथ आप लोगों के साथ फिर से मैं हाजिर हो गया हूं। तो दोस्तों, आज हम लोग पढ़ेंगे Sugarcane leaf hopper, जिसे हम लोग गन्ना पत्री छेदक भी कहते हैं। तो दोस्तों, आज हम लोग इसके बारे में डिटेल डीपली जानकारी हम लोगों को होनी चाहिए और ये क्वेश्चन ये हमारे डेली के जीवन में ही में भी यह काफ़ी इम्पोर्टेंट अहम रोल अदा करता है। तो दोस्तों, चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप लोगों को बताने की कोशिश करते हैं कि sugarcane leaf hopper actually में होता क्या है। तो दोस्तों, इसके बारे इसको बताने से पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आप लोग अभी तक इस चैनल को, मेरे एबीसीडी सर चैनल को अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मेरे द्वारा बनाए गए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर वीडियो में कोई भी गलती, कहीं से भी कोई मिस्टेक आप लोगों को नजर आती है तो उसको आप लोग कमेंट करके मुझे ये बताने की कोशिश करें कि मिस्टेक हुई कहाँ से है। तो दोस्तों, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए। तो सबसे पहले हम लोग Sugarcane leaf hopper का डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ेंगे। तो दोस्तों दोस्तों डिस्ट्रीब्यूशन में सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे, डिस्ट्रीब्यूशन मतलब होता है कि ये कहाँ पाया जाता है, ये सबसे अधिक मात्रा में कहाँ पाया जाता है और कहाँ नहीं पाया जाता है। तो दोस्तों, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप लोगों को ये बताते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले ये जो कीट होता है, ये जो कीट होता है यह होता है गन्ना का कीट। इसे गन्ने का कीट कह, कहते हैं क्योंकि यह गन्ने की फसल को काफी हानि पहुंचाता है। क्या करता है? यह गन्ने की फसल को काफी हानि पहुंचाता है। इसे गन्ना का कीट भी कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? गन्ना का पत्री छेदक कीट भी कहा जाता है। तो आप देख सकते हैं गन्ना का कीट भी कहते हैं। यह सबसे पहले पाया कहाँ जाता है? हमारे उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक पाया जाता है। उत्तर प्रदेश में मेरठ जिले में, सहारनपुर जिले में और मुजफ्फरनगर जिले में आदि जिलों में यह पाया जाता है। परंतु देखिए, इस यह होता तो गन्ने का कीट होता है, परंतु यह सब्जी व फसलों को भी नुकसान पहुंचाता है।
नुकसान पहुंचाता है। सब्ज़ी व फ़सलों को भी नुकसान पहुंचाता है। जैसे आप देख सकते हैं, मक्के के फ़सल को काफ़ी नुकसान पहुंचाता है, गेहूँ की फ़सल को नुकसान पहुंचाता है, जौ की फ़सल को नुकसान पहुंचाता है, सूडान जो होती है उसे हानि पहुंचाता है, घास को भी हानि पहुंचाता है। तो ये इतने सारे फ़सलों को हानि पहुंचाता है, इसलिए इसे पत्री छेदक भी कहते हैं, क्योंकि यह फ़सलों की पत्तियों को ज़्यादातर खाता है। तो इसके मॉर्फोलॉजी के बारे में बात करेंगे तो मॉर्फोलॉजी इसका सबसे पहले रंग जो कलर जो होता है वो पीले रंग का होता है। यह जो कीट होता है वह पीले रंग का होता है। इनका शरीर जो होता है ज़ीरो एट से टेन मिलीमीटर लॉन्ग होता है। इसका जो बॉडी होता है एट से टेन मिलीमीटर लॉन्ग होता है। इनका शरीर आगे की ओर नुकीला रहता है। देखिए, जैसे जैसे ये आप देख पा रहे हैं, ये ये जैसे आगे की तरफ़ नुकीला है तो उसी तरह यह गन्ने के जो पत्री छेदक होता है, वह भी आगे से नुकीला होता है और नुकीले वाले भाग पे दो तुंड पाए जाते हैं। दो तुंड, सूंड जैसे दो तुंड पाए जाते हैं। तुंड पर दो स्पष्ट नेत्र होते हैं और तुंड पर ही क्या होता है, दो स्पष्ट नेत्र आँखें उसकी पाई जाती हैं। उसके बाद हम लोग बात करेंगे लाइफ साइकिल की। Life cycle of sugarcane leaf hopper. इसमें देखिए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, क्योंकि मादा अलग होती है और जो नर होता है वो अलग होता है। ये वर्ष भर प्रजनन करते हैं। क्या करते हैं? ये वर्ष भर प्रजनन करते हैं। ये क्या करते हैं? ये पूरे वर्ष भर प्रजनन करते हैं। गर्मी के मौसम में अप्रैल से मई के महीनों में मादा पत्तियों पर निचली सतह पर समूहों में 300 से 500 अंडे देती हैं। कितने? 300 से 500 अंडे ये देती हैं। कब देती हैं? अप्रैल और मई के महीनों में क्या करती हैं ये? तीन से पाँच सौ अंडे देती हैं तथा शीत, जो जाड़े में जाड़े में क्या करते हैं? शीत अक्टूबर, नवंबर जब आता है तो उसमें क्या करते हैं? पत्तियों आच्छद के अंदर, पर्ण जो आच्छद उसका तना होता है, तनों के अंदर ये अंडे देती हैं, लेकिन गर्मी के महीनों में पत्ती के निचले सतह पे ये अपने अंडों को देती हैं। उसके बाद फिर हम लोग देखेंगे कि ये गर्मियों में सबसे, उसके बाद फिर जब अंडे हो जाते हैं, अंडे दे देती है तो गर्मियों में सात से बाईस दिनों में, सात से बाईस दिनों में अंडों से क्या निकलते हैं? निम्फ निकलते हैं, लेकिन सर्दियों में थोड़ी देरी से निकलते हैं, थोड़ी देरी से निकलते हैं। और निम्फ जो होते हैं वो किस किस, किस कलर के होते हैं? सफ़ेद रंग के होते हैं। निम्फ जो होते हैं वे मोस्टली सफ़ेद रंग के होते हैं। उसके बाद देखिए, उसके बाद आप लोग देख सकते हैं कि निम्फ पाँच बार निर्मोचन करते हैं। अपना बॉडी का, बॉडी में इसके चेंजिंग जो होती है पाँच बार निर्मोचन करता है। उसके बाद फिर क्या होता है, ये वयस्क बन जाता है, ये पूरी तरह से एडल्ट हो जाता है। गर्मी के महीनों में निर्मोचन करने के बाद गर्मी में छः से आठ दिन में, छः से आठ सप्ताह में व जाड़ों में चार माह में इमेगो इमेगो ये किसका बॉडी चेंजेस का रूप होता है, इसका पार्ट होता है, इसे ही हम लोग क्या कहते हैं, इमेगो कहते हैं। उसमें क्या होता है, ये रूपांतरित हो जाता है। उसके बाद देखिए वयस्क कीट का जीवन काल जो होता है वो पाँच से आठ सप्ताह होते हैं। पाँच से आठ सप्ताह किसका जीवन काल होता है? वयस्क जो पत्री छेदक होता है, गन्ने का पत्री छेदक, उसका जीवन काल कितना होता है? पाँच से आठ सप्ताह का जीवन काल होता है। उसके बाद देखिए, पाँच से आठ सप्ताह का मतलब कि पैंतीस से उनचास दिन का इसका जीवन काल, जो एज लिमिट होता है वो पैंतीस से उनचास दिन का होता है। उसके बाद हानि क्या करता है? देखिए, ये गन्ने के पत्तियों को कोशिका द्रव चूसता है। जो गन्ने के पत्तियों का कोशिका द्रव रहता है उसे ही क्या करता है? यह चूसता है। उसके बाद पत्तियों चूसने, चूस लेता है जब पत्तियों के कोशिका द्रव्य को, तो पत्तियां क्या होती हैं? पीली पड़ जाती हैं, पीली पड़ जाती हैं, वह सूख जाती हैं, वह सूख जाती हैं। यह एक चिपचिपा पदार्थ स्रावित करता है। क्या करता है? एक चिपचिपा पदार्थ स्रावित करता है, जिसे क्या कहते हैं हम लोग? उसे हम लोग कहते हैं शहद ओस कहते हैं। शहद ओस, हनी ड्यू, हनी ड्यू के नाम से जाना जाता है। इस पदार्थ से संक्रमण का खतरा बढ़ जाता है। क्या होता है? ये पदार्थ जो होता है, हनी ड्यू जो होता है, उससे क्या होता है? माइक्रो ऑर्गेनिज्म जैसे बैक्टीरिया, वायरस, फंजाई, इन सब जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उस वे सब संक्रमित कर देते हैं इस पौधे को। संक्रमण खतरा भी बढ़ जाता है। किससे? हनी ड्यू से, जिससे फोटोसिंथेसिस क्रिया घट जाती है। क्या होती है? फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया या क्रिया जो होती है वो घट जाती है, जिससे उत्पादकता और गुणवत्ता दोनों प्रभावित हो जाते हैं। जब जब देखिए, जब फोटोसिंथेसिस की क्रिया घट जाती है तो ग्लूकोज का निर्माण नहीं होगा, ग्लूकोज का फॉर्मेशन नहीं होगा, जिससे क्या होगा? गुणवत्ता व उत्पादकता दोनों क्या होती है? प्रभावित होती है। उसके बाद रोकथाम, हम लोग इस कीट से कैसे बच सकते हैं, क्या उपाय करके हम लोग इस कीट से बचा जा सकता है, ये सारी चीजें इसमें है। देखिए, अंडों के समूहों को जलाकर या फेनिल जल के छिड़काव द्वारा नष्ट कर देना चाहिए। देखिए, जब अंडे ये देते हैं तो अंडों को समूह को एकत्रित करके, इकट्ठा करके उसे क्या कर देना चाहिए? जला देना चाहिए, जिससे इनका संक्रमण, इनका जो जनरेशन है वो आगे न बढ़ सके, जिससे इनकी संख्या भी नियंत्रित हो सके। उसके बाद दूसरा क्या है? संक्रमित फसल पर पाँच से दस परसेंट बीएससी चूर्ण का छिड़काव करना चाहिए। किसका? बीएससी चूर्ण का, बीएचसी चूर्ण का छिड़काव करना चाहिए पाँच से दस परसेंट। उसके बाद फिर तीसरा जो कारण है, भूमि में नाइट्रोजन की पर्याप्त मात्रा बनाए रखनी चाहिए। देखिए, नाइट्रोजन की कमी नहीं होनी चाहिए भूमि में, उसकी पर्याप्त मात्रा बनाए रखनी चाहिए, जिससे इसका संक्रमण कम हो सके। उसके बाद चौथा, पायरिला रोधी किस्में जैसे सीओ तीन सौ तथा सीओ नौ सौ संतावन को ही बोना चाहिए। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये आप लोगों को वीडियो पसंद आती है तो आप अपने दोस्तों को शेयर करिए, जिससे उन लोगों को भी आप लोगों के साथ साथ उनका भी भला हो सके। तो दोस्तों, अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करना न भूलें। और आप लोगों को वीडियो कैसी लगी कमेंट में लिख के हमें बताने की कोशिश करें कि आप लोगों को वीडियो कैसी लगी। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं हम लोग आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।